Almost definite है कि Russia का Luna 25 हमसे पहले land करेगा ये देखके काफी लोग दुखी है कि ये इजरो का record चुरा रहा है वगेरा वगेरे ये हमें थोड़ा deeply समझना होगा इस वीडियो की चार parts होंगे सबसे पहले मैं explain करूँगा कि क्यूँ वो एक दिन या दो दिन पहले land करे हमसे secondly ये क्यूँ matter नहीं करता है third ये जो first two parts से disappointed हुए उनको थोड़ा material दूँगा खुश करने और fourth part है नहीं चले जानते है क्यूँ land कर रहा है पहले उससे पहले है वो समझने के लिए मतलब हमें उनका landing spots देखना होगा ये देखो आपके screen के उपर उनके landing spots है जो pins है right वाला pin जो है वो lunar 25 का है 69 degrees south और 43 degrees east और जो left वाला pin है वो चंद्रयान 2 का है जो है 69 degrees south ही पर 32 degrees east अब अगर आप moon का sunrise देखो या जो फेजिस आते है moon के वो moon के right से left को आते है तो अगर आप ये animation में देख रहे हो relation क्या है इस case sunrise का relation ये है कि चांद की उपर एक day होता है 14 earth days यानि जब धर्ती पर 14 दिन होगे तो आएक दिन होगा ये important क्यों है क्योंकि इन missions को पूरा science instruments को use करने make sure करना होगा कि वो पूरा 14 days of sun use कर पाए क्योंकि ये solar power अब हाँ ये exception है कि रश्या के पास एक radioactive heating unit है जो इसे गरम रखेगा रात में जब ये रात उती चांद पर बहुत थंड़ा होता है बहुत हाई chances है कि आपका lander मर जाएगा पर फिर भी रश्या चांस नहीं ले सकती क्योंकि वो backup option है तो first 14 days make sure करना चाते पूरा science मिले चंद्रायन 3 का भी same है चंद्रायन 3 का 23rd August first day होगा moon पे first मतलब start होगा day का moon पे और वो make sure करना चाते उन्हें 14 days मिले चंद्रायन 3 के कैसमें और भी important है क्योंकि उसके पास कोई nuclear heating unit नहीं है वो बहुत high chances ये वो नहीं जी पाएगा after night तो जब एक महीने बाद sun आएगा वापिस शायद वो नहां उटे और रश्या का most likely उटेगा क्योंकि वो एक साल के लिए rated है उस nuclear heating unit के साथ but then again हम assume कर रहे हैं यहापे mission successful होगा और यह क्या मतलब रश्या का 50 साल almost 50 साल बात 47 years के बाद mission हो रहा है काफी सारे लोग resign किया होंगे institution knowledge lose होगा team knowledge lose हो तो हर moon mission पे chances हो fail हो तो हाँ यह पूरा video assumption है कि दोनों success होंगे तो scientifically यह sense करता है Luna का उस दिन land करना ठीक है इन दोनों के बीच का distance 120 km अगर मैंने नहीं बोला तो अभी क्या problem है records के साथ अभी problem यह है कि लोग जब उन्हें complexity नहीं बता किसी चीज की किसी mission की या engineering की वो जो भी nearest dumbest या most simplest चीज है उसको आकी चिपक जाते हैं जैसे जब चंदरान 3 lost हुआ लॉस्ट नी स्वरी launch हुआ तो सब बाती करते है 600 करण की 600 करण की क्यों matter करते हैं similarly records भी matter नहीं करने चाहिए यहाँ पे हम अपनी engineering powers दिखा रहे हैं और science कर रहे हैं कुछ लोग को literally लगता है कि इसरो वहाँ करने में मुश्किल होगी really missions designed होते है science के तरफ से और often designed होते कि क्या नया science कर सकते हैं अब नया science करने के इसमें नए records बन जाते है records इक consequences नया science करने का ना की reason अब आप पुछोगे कि science को unexplain करेगा जिस मैं करूंगा subscribe करो subscribe करो मैं एकडम detail में science कर और engineering कवर करने वाला हूं चं दोनों lander south pole landing बोल सकते हैं हम इने अगर आप देखो जैसे मैंने कहा है 69 degrees पे right south pole कहा है 90 degrees पे मतलब एकडम नीचे और recently आश्ट्रोनील भाई ने वो moon के उपर इंडिया का map डालके भी दिखाया था कि यह दोनों lander चन्ने के पास आएंगे और south pole होगा कन्या कुमारी के पास अब मैं आपको खुश करूँगा जो भी disappointed हुए records के साथ मेरे पास तीन है आपको चीजे खुश करने के लिए एक ते records का क्या है records का जितना resolution बड़ा उतने नही records निकलेंगे right मतलब goa का first cricketer south goa का first cricketer south goa में किसी village का first cricketer उस village में किसी area का first cricketer तो ऐसे आप थोड़ा deep down करो तो records आ जाते है रही इस case में एक बड़ा record है कि देखो लूने के पास rover नहीं है हम सब को twitter पर बोल सकते कि हाँ हाँ ठीक है land कर लिया पर हमार पस world का first south pole rover है ठीक है second second record आप बोल सकते हो कि देखो हमारा I mean यह बहुत childish लगेगा बट उनका 69.32 south है coordinate और अपना है 69.36 तो हम बोल सकती कि हम closest to south pole land कर रहें आप दूर हो ठीक है technically speaking और third third actually बहुत बड़ा bomb बे जो लोग फोड सकते हैं बड़ फोडते नहीं क्यों क्यों नहीं बता कि 2008 में चंद्रयन 1 पे इस रो ने almost 90 degrees मतलब actual like the OG south pole उस पे एक hard landing करवा है ती on purpose hard lander moon impact probe की मैंने एक video बनाया है recently उसके उ दिया है आप नए records भी बना सकते हो ऐसे कुछ रइट तो बस आज के लिए इतना ही था short video था इसलिए यह member short out वगरा नहीं कर रहा हो कल हाँ बस गयंके गरीव सबसे बड़ी जहीं जय बारत बाई बाई चले गएगा यह records वाले चले गए ठीक है अब एक बार लूना 25 की बात करते है क्योंकि मेरेको actually काफी cool लगा इंजिनेरिक वाइस भी और साइन्स वाइस भी काफी इंट्रेस्टिंग है लूना 25 यह जो आप इमेजीस देख रहे हो यह ब्रॉशर के थ्रू है यह इनका जो launch kit है यह translated launch kit जो ट्विटर पर टाइटेन्यम स्वी 5 है उन्होंने बनाया है मैं लिंक कर दूंगा फॉलो कर सक इंट्रेस्टिंग चीज यह लूना 25 अगर आप architecture देखो तो काइंड ओफ नीचे का जो प्रॉपल्शन मॉडिल जिसमें फ्यूल और इंजिन्स है वह सेपरेट है उपर के जो साइन्स और इंस्ट्रमेंटरिशन मॉडिल है उससे इसका मतलब यह कि टेक्निक लिए आपने एक बार freeze कर दिया design तो इसकी उपर आप अलग-अलग चीज़े डालते जा सकते हो जैसे future में written vehicle या कुछ भी हो क्योंकि आपका lander प्रूव हो गया आपका जो प्लैट्व में प्रूव हो गया तो काफी interesting है यह और secondly इसका science देखो तो suspiciously चंद्रेंट 3 के तरह है इसका lander का बहुत close है मतलब instrumentation suit अब यह हो सकता है क्योंकि originally चंद्रेंट 2 रश्या के साथ planned था या maybe not मुझे नहीं बता इतना detail रश्या के affairs का बट देखते हैं सबसे पहले तो यह जो उनका laser mass analyzer है जो interestingly काफी close या similar है in concept to अपना जो LIBS है laser induced breakdown spectrometer बट इंटरस्टिंग चीज़ क्या है कि वह instrument lander पे fixed होगा और एक scoop होगा side में JCB type चोटा जो मिट्टी निकाल के उसे देगा तो काफी interesting लगा मेरे को और यह infrared spectrometer वगरा तो है ही फिर ए gamma radiation source है जो अगेर मेरे को close लगा अपने ASPX instruments है इसके बाद mass spectrometer है mass spectrometer इंटरस्टिंग इसलिए क्योंकि आपको आपने मेर moon water video देखा है तो लफड़ा बता है आपको mass spectrometer से शुरू हाता तो इसका मेरे को data जानने interesting होगा कि यह lunar exosphere में क्या इसका data निकलता है अफकॉर्स यह scoop जो मैंने कहा वो तो है ही प्लस इतने सारे cameras है I mean यह इनका अच्छा लगता है वो make sure करते है कि वो जो भी कर रहे scientific wise वह रिप्रेजेंट करें अच्छी तरह film करें जहां भी जा रहें अच्छा posters वगेरा बनाए रिस्पेक्ट है तो यही था आज के लिए एक short video यह video बना नहीं था मुझे कल का कल के failure video मतलब वो चंद्रेंट टू failure explanation video में इतने सारे comments और अभी नहीं करेंगा तो और भी comments करेंगे future videos में इसे अच्छा इसे video को victim बनाते हैं बाई बाई